Hi everyone, if you are preparing for UPSC exam, then this vacancy is something you should vouch for. CSIR ने Council of Scientific and Industrial Research, जो कि Ministry of Science and Tech के अंदर आता है, इन्होंने दो पोस्ट पे वैकेंसी निकाली है। एक आपका हो गया सेक्शन ऑफिसर और दूसरा है ASO, assistant section officer. And the name of the vacancy is case 2023 combined administrative services examination. एक कहावत है ना इंग्लिश में, cometh the hour cometh the man. आप इस वैकेंसी को कुछ ऐसा ही समझ लो। आठ तारीख को आपका यूपीएससी मेंस का रिज़ल्ट आया था। काफ़ी लोग के सपने टूटे थे, काफ़ी लोग डिमोरलाइज हो गए थे, आगे करना क्या है, क्या पाथ चूज़ करें। स्पेशली वो लोग जिनका ये लास्ट अटेम्प्ट था, चाहे आप अटेम्प्ट वाइज देख लो या फिर एज वाइज देख लो। और उसी दिन इस एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन आया था। नाउ इस एग्ज़ाम के बारे में बात करने से पहले I would tell you कि uh, चाहे आप एग्ज़ाम दो या ना दो, इसका फॉर्म आप भर देना। अगर आपने छः सात महीने से भी यूपीएससी प्री की तैयारी अच्छे से की है, यूपीएससी में जो भी सब्जेक्ट्स आते हैं उन पे आपका थोड़ा सा भी कमांड है, then this exam is meant for you. मैं अभी आपको सिलेबस दिखाऊंगा तो आपको थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, बट आप चाहे एग्ज़ाम दो या ना दो, फॉर्म भर देना। ये चीज़ बाद में डिसाइड करना कि आपको एग्ज़ाम देना है या नहीं देना है। मैं ऑलमोस्ट अपने सारे वीडियोस में प्लान बी की बात करता हूँ, because in my opinion plan B बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने बहुत लोग को सुना होगा ये कहते हुए कि सब कुछ छोड़ के सिर्फ यूपीएससी का एग्ज़ाम दो। It's true कि आपको सिर्फ यूपीएससी पे फोकस करना है, क्योंकि ये ऐसा एग्ज़ाम है कि ये सिंगल फोकस मांगता ही है। बट कुछ एग्ज़ाम ऐसे होते हैं जिनको आप यूपीएससी के साथ दे सकते हो, साथ ही कुछ एग्ज़ाम ऐसे भी होते हैं जो आपके यूपीएससी के ही प्रिपरेशन में हेल्प करेंगे, और ये एग्ज़ाम वैसा ही है। देखो, सबसे पहले पोस्ट की बात करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वही है। तो 444 पोस्ट है। बाय the way, आपको पता होगा कि ये एग्ज़ाम 10 साल के बाद हो रहा है। इससे पहले ये एग्ज़ाम 2013 में हुआ था, लेकिन जो 2013 में एग्ज़ाम हुआ था उसका पैटर्न बिल्कुल अलग था, और जो ये एग्ज़ाम हो रहा है इसका पैटर्न, इसका सिलेबस बिल्कुल अलग है। तो आप ये कह सकते हो ना कि बिल्कुल फ्रेश एग्ज़ाम है, किसी को नहीं पता कि पेपर कैसा आएगा, क्वेश्चन किस टाइप के होंगे। तो जो लोग भी आपके साथ एग्ज़ाम देंगे सबका लेवल प्लेइंग फील्ड होगा, सब लोग क्लीन स्लेट के साथ जाएंगे। और मैं आपको ये बता देता हूँ कि इस एग्ज़ाम को ज़्यादातर यूपीएससी वाले ही क्वालिफाई करेंगे, क्योंकि इस एग्ज़ाम में यूपीएससी वालों को काफ़ी एज है। बाकी जो लोग एग्ज़ाम देंगे ना वो सिर्फ ऐसे ही हैं, मेजॉरिटी जो क्वालिफाई करेंगे वो यूपीएससी वाले ही क्वालिफाई करेंगे। That is why I am saying कि ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, और बहुत लोग हो सकता है आपसे बोले ना, बट फॉर्म सभी भर देगा।
नाउ 444 वैकेंसीज में से 76 पोस्ट जो है वो सेक्शन ऑफिसर का है और 368 पोस्ट जो है वो एएसओ का है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर। जो सेक्शन ऑफिसर है वो ग्रुप बी की गैजेट पोस्ट है और एएसओ जो है वो ग्रुप बी का ही पोस्ट है but non gazette. Minimum criteria क्या है? तो आपके पास एक ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। कुछ भी किए हो आप, बीए किए हो, बीएससी किए हो, बीटेक किए हो, अगर आप ग्रेजुएट हो तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम 33 साल है, ये इसका मिनिमम क्वालिफिकेशन है। नाउ आगे बढ़ने से पहले हम सैलरी की बात कर लेते हैं। जो एसओ की सैलरी है, जो आपको इन हैंड सैलरी मिलेगा वह अप्रॉक्सीमेटली नब्बे पंचानवे हज़ार मिलेगा और जो एएसओ है वहाँ आपको इन हैंड अस्सी पचासी हज़ार मिलेगा। तो इनिशियल सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, प्लस जॉब प्रोफाइल तो आपको अच्छी मिल ही रही है। वीडियो के लास्ट में हम 2013 का पेपर देखेंगे कि किस टाइप का पेपर पूछा गया था, किस टाइप के क्वेश्चन आए थे, क्योंकि 2023 से पहले तो 2013 का ही पेपर हुआ है और आपके पास कोई बेंचमार्क है नहीं। तो 2013 का पेपर आप देख के थोड़ा आइडिया ले सकते हो कि जो सिलेबस है, जो क्वेश्चंस हैं, किस लेवल के पूछे जा सकते हैं। Now form filling आपका 8 दिसंबर से स्टार्ट हो गया है और 12 जैन तक चलेगा, 5 बजे तक। बट 12 जैन तक आप मत जाना, उससे पहले ही फॉर्म भर देना। एग्ज़ाम की जो टेंटेटिव डेट है वो है फेब 2024, ये स्टेज 1 का डेट है। इसके बाद आपका स्टेज 2 होगा, फिर इंटरव्यू होगा। हम ये देख लेते हैं कि स्कीम ऑफ एग्ज़ाम क्या है। ये चीज़ें हमने डिस्कस कर ली है। 8 तारीख से स्टार्ट है फॉर्म फिलिंग, 12 तक आप फॉर्म भर सकते हो। जो फीस भरने की लास्ट डेट है वो है 14 तारीख। स्टेज 1 का टेंटेटिव डेट आपका फेब 2024 है। स्टेज 1 स्टेज 2 क्या है इसको हम आगे देखेंगे। ये आपके पोस्ट की डिटेल हो गई। सेक्शन ऑफिसर 76 पोस्ट है। ग्रुप बी पे लेवल जो है वो 47,600 है। जो इनिशियल इन हैंड सैलरी मिलता है वो ऑलमोस्ट इसका डबल ही होता है। और बाकी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। सेकंड आपका है एएसओ, यहाँ पे 368 पोस्ट है। ये ग्रुप बी है, नॉन गैजेट। देखो जो ये पोस्ट है ना, यहाँ पे तीन टाइप के कार्डर हैं। एक आपका जनरल हो गया, दूसरा एफ एन ए हो गया, तीसरा एस एन पी हो गया। F N A and S N P क्या होता है, you can see. S N P आपका स्टोर एंड परचेज होता है। बेसिकली अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं। एंड एफ एन ए जो है वो फाइनेंस एंड अकाउंट हो गया। तो जब आप फॉर्म भरोगे तब आपको प्रेफरेंस देना होगा कि आप पहले नंबर पे क्या रख रहे हो, दूसरे पे क्या रख रहे हो, तीसरे पे क्या रख रहे हो। एंड बेस्ड ऑन जो आपके मार्क्स आएंगे, जो मेरिट लिस्ट बनेगी, वो आपको डिपार्टमेंट, वो आपको कार्डर एलोकेट होगा। यहाँ पे आप पोस्ट के डिटेल्स देख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे फ़ीस देख सकते हो, 500 रुपये हैं। बाकी women, S C, S T, P W D, ex serviceman, C S I R departmental candidate का कोई फीस नहीं लगेगा।
Now let us see the scheme of examination. ये देखो आपका एग्ज़ाम का पैटर्न है। तीन पेपर आपका होगा, paper one, paper two and paper three. पहले मैं आपको 2023 का पेपर का पैटर्न दिखा देता हूँ, इसके बाद मैं आपको 2013 का दिखाऊंगा, तब आपको समझ में आएगा कि ये एग्ज़ाम बिल्कुल नया है। यहाँ पैटर्न डिफरेंट है, यहाँ पे सिलेबस डिफरेंट है, यहाँ पे मार्किंग स्कीम डिफरेंट है। And this is the reason कि सबको बराबरी का मौका मिलेगा, न कोई आगे है ना कोई पीछे है। पेपर वन में जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन आएगा। जनरल अवेयरनेस के 100 क्वेश्चन आएंगे, ये एमसीक्यू टाइप रहेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। नेगेटिव मार्किंग है पॉइंट थ्री थ्री का, मतलब वन थर्ड। एक क्वेश्चन जो है वो एक मार्क्स का रहेगा। बाकी इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन से 50 क्वेश्चन आएंगे, ये भी आपका ऑब्जेक्टिव टाइप है, इसमें भी point three three negative marking रहेगी। 100 क्वेश्चन यहाँ पे, 50 क्वेश्चन यहाँ पे, टोटल 150 क्वेश्चन रहेगा, 150 मार्क्स का। इसके बाद पेपर टू देखो, यहाँ पे general intelligence, reasoning and mental ability, 200 question आएंगे, 200 मार्क्स के, मतलब एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा, point three three negative marking रहेगी। एंड इसको सॉल्व करने के लिए आपको 2 घंटा 30 मिनट मिलेगा। सारा खेल, सारी मशक्क़त स्पीड की रहेगी। और इसीलिए मैंने आपसे बोला है कि यह एग्ज़ाम आपके यूपीएससी के लिए भी हेल्प करेगा, बिकॉज़ आपने देखा है ना जो सी सेट का हाल पिछले साल हुआ है वो फिर से रिपीट ना हो, उसके लिए सबसे अच्छा ये है कि आप सी सेट अच्छे से प्रिपेयर कर लो और इस एग्ज़ाम में आपका सी सेट भी टेस्ट हो जाएगा। क्योंकि एग्ज़ाम का जो डेट है, जो टेंटेटिव डेट आया है वो आपका फेब में आया है और आपका यूपीएससी का प्री मई में है। बीच में आपको 3 महीना मिल जाएगा। और अभी सिर्फ टेंटेटिव शेड्यूल बताया गया है स्टेज वन का, स्टेज टू की तो बात ही नहीं की गई है। स्टेज टू जो है वो बाद में होगा। स्टेज टू पेपर का क्या है, वो है पेपर थ्री। यहाँ पे इंग्लिश हिंदी का डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। इसमें आपको essay, precis, letter application writing लिखना है। ये चीज़ें भी आपने लिखी होंगी, एसे तो आप लिखते ही रहते हो, बाकी प्रीसी, लेटर एप्लीकेशन, इसका एक फॉर्मेट होता है, सेट फॉर्मेट में ही जाके आपको आंसर लिखना होता है। इसके बाद दो स्टेज आता है, एक है आपका इंटरव्यू, दूसरा है सीपीटी। जो इंटरव्यू है वो सिर्फ एसओ वालों के लिए है, सेक्शन ऑफिसर के लिए है, और सीपीटी जो है वो है एएसओ वालों के लिए। दैट मीन्स जो एएसओ के लिए क्वालिफाई करेंगे उनको इंटरव्यू नहीं देना होगा, उनको सीपीटी देना होगा। यहाँ देखो paper one, paper two, paper three common रहेगा, कंपलसरी रहेगा सारे पोस्ट के लिए। मतलब एसओ और एएसओ को पेपर वन देना होगा, पेपर टू देना होगा, पेपर थ्री देना होगा। इसके बाद जो एसओ रहेंगे उनको इंटरव्यू देना होगा, जो एएसओ के लिए क्वालिफाई करेंगे उनको सीपीटी देना होगा, that is computer proficiency test. ये सीपीटी जो है वो 100 मार्क्स का रहेगा, क्वालिफाइंग रहेगा, क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। इसके मार्क्स फाइनल मेरिट में नहीं जुड़ेंगे।
तो आपका जो एएसओ रहेगा उसका जो कट ऑफ बनेगा वो 500 मार्क्स का रहेगा। 150 इसका हो गया, 200 इसका हो गया और 150 इसका हो गया। बाकी जो एसओ का रहेगा उसका 600 में से कट ऑफ बनेगा, 500 यहाँ का हो गया, बाकी 100 नंबर इंटरव्यू का हो गया। अब कट ऑफ कैसे कैसे बनेगी, let us सी। देखो जो एसओ का पोस्ट है वहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले आपको पेपर वन और पेपर टू देना होगा। पेपर वन और पेपर टू में से 350 मार्क्स का पेपर वन पेपर टू होगा। इसमें मेरिट बनाई जाएगी, जो कट ऑफ से ऊपर रहेंगे उनको पेपर थ्री के लिए बुलाया जाएगा। यहाँ देखो, candidate who secure minimum threshold marks in aggregate out of 350 will be called for paper three. इसके बाद paper one, paper two plus paper three तीनों को मिला के एक और कट ऑफ बनेगी और यहाँ पे जो कट ऑफ से ऊपर रहेंगे उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। You can see candidate who secure minimum threshold marks in paper one, paper two and paper three in aggregate out of 500 marks will be called for interview. और इंटरव्यू आपका 100 मार्क्स का होगा और फाइनल 600 मार्क्स पे आपकी मेरिट बनेगी सेक्शन ऑफिसर के लिए। एएसओ की बात करें तो पेपर वन और पेपर टू के मार्क्स के बेसिस पे पेपर थ्री और सीपीटी के लिए बुलाया जाएगा। फाइनली आपका 500 मार्क्स में से मेरिट बनेगा। ना यहाँ पे देखो अभी टेंटेटिव डेट बताया गया है कि फेब है, बट आप यहाँ पे नोट्स देख सकते हो। पेपर वन और पेपर टू सेम दिन होगा या फिर अलग-अलग दिन होगा, ये हमको बाद में पता चलेगा। और यहाँ पे देखो काफ़ी लोग लैंग्वेज के बारे में पूछ रहे थे कि पेपर हिंदी में दे सकते हैं कि इंग्लिश में दे सकते हैं। तो पेपर को आप बाइलिंगुअल दे सकते हो किसी भी लैंग्वेज में। All the paper will be bilingual English and Hindi except English language part of paper one. जो आपका इंग्लिश लैंग्वेज पार्ट है पेपर वन का, उसको आपको इंग्लिश में देना है। बाकी यहाँ पे जो निबंध लिखना है, जो लेटर लिखना है, उसको चाहे आप इंग्लिश में लिखो या फिर हिंदी में लिखो। ये तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन हो गया। नाउ यहाँ पे देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सिलेबस। पहला देखो जनरल अवेयरनेस के लिए क्या पढ़ना है आपको, history of India, Indian national movement, ये चीज़ें आप पढ़ते ही हो। Constitution of India, polity, governance, social justice, ये भी आप पढ़ते हो। And the third one is current affairs. तो ये 100 मार्क्स आपने अच्छे से पढ़ा है और जितना यूपीएससी देने वाले अच्छे से पढ़ते हैं, I don't think कि कोई और एग्ज़ाम देने वाले इतने अच्छे से इसको पढ़ेंगे। इसके बाद पेपर वन का पार्ट टू जो है वो है इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन। यहाँ पे कॉम्प्रिहेंशन पढ़ना है, active passive, direct indirect speech, preposition, fill in the blank, synonyms, antonyms, sentence correction, common errors, punctuation, idiom and phrases. तो ये सेक्शन भी बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, आप थोड़ा मेहनत करोगे तो आराम से यहाँ पे मास्टरी कर लोगे। पेपर टू में देखो क्या क्या आता है, general intelligence, reasoning, mental ability, ये आप सी सेट में देखते हो। अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, ये भी सी सेट में आप देखते हो।
जनरल SCIENCE यहाँ पूछेगा, economic and social development, general issues on environment ecology, biodiversity, climate change, ethics यहाँ देखो पूछ रहा है, decision making and problem solving, management principles and practices, national geography. यहाँ पे ये सारी चीज़ें आप पढ़ते हो। तो देख रहे हो ना कि पेपर जो है प्योरली यूपीएससी से अलाइन किया गया है। अभी मैं आपको 2013 का सिलेबस दिखाऊंगा, वो इसके बिल्कुल अपोजिट है। इसके बाद पेपर थ्री में वही एसे राइटिंग आएगा, प्रीसी राइटिंग आएगा, लेटर एप्लीकेशन राइटिंग आएगा। ये आपका पेपर थ्री हो गया। Now let me show you 2013 का नोटिफिकेशन। ये देखो 2013 का नोटिफिकेशन है। यहाँ पे let me show you the scheme of examination. Paper one तो मोटा मोटा सेम था, बट पेपर टू देखो यहाँ पे बिल्कुल अलग है। यहाँ पे डोमेन नॉलेज पूछता है, स्पेशलाइज्ड क्वेश्चन पूछता है, स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछता है। पेपर टू का सिलेबस आप देखो, fundamental rules, supplementary rules, CSS, finance rules, office procedure, management principle and practices, ERP application और ऑपरेशंस। देखो जो पॉइंट नंबर फाइव है मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिसेस, ये सेक्शन आपका 2013 में भी है। यहाँ देखो मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिसेस। तो इस टॉपिक को पढ़ने के लिए आप यहाँ से ये सिलेबस यूज़ कर सकते हो। यहाँ जो जो पॉइंट दिए गए हैं उन पे बेस्ड एमसीक्यू लगाओ और इट्स मोर देन इनफ। मैं आपको 2013 का पेपर प्रोवाइड कर दूंगा अपने Telegram CHANNEL पे, उसको आप डाउनलोड कर लेना और एक बार देखना कि किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं। ये देखो पेपर वन है, 2013 का पेपर है ये, जनरल इंटेलिजेंस, जनरल अवेयरनेस और लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन। यहाँ देखो सी सेट के क्वेश्चन है पहले। Four horses are walking in the direction of moving train. A passenger in the train sees that one of the horses is black and the three are white. Which of the following can never be true? इस टाइप का क्वेश्चन सी सेट में पूछे ही जाते हैं। ये देखो मिसिंग नंबर बताना है, ये भी सी सेट में आता है। इस टाइप के क्वेश्चन भी आपको सी सेट में देखने को मिलेंगे। So this is the 2013 paper. यहाँ पे देखो ये जनरल SCIENCE का क्वेश्चन है। In winter one normally feels colder after the meal. इसके बाद देखो it is colder at the top of the mountain as compare to base because. ये सारी चीज़ें आप एनसीईआरटी में पढ़ते ही हो। तो जितना आप डेप्थ यूपीएससी का पेपर पढ़ने में देते हो, यूपीएससी का सिलेबस पढ़ने में देते हो, उतने डेप्थ में यहाँ पे क्वेश्चन नहीं आएगा। जो आपके यूपीएससी का सिलेबस है आप उसको रिवाइज़ कर लेना, प्लस सी सेट पे थोड़ा कमांड बना लेना, इंग्लिश वाला पोर्शन थोड़ा सही कर लेना, बहुत स्ट्रांग पोजीशन हो जाएगी आपकी। आई अगेन रीआइट्रेट कि इस पेपर को आप मिस मत करना, चाहे आप 2024 का प्री दे रहे हो तब भी और नहीं दे रहे हो तब भी। ये आपका पेपर वन रहा 2013 में जो आया था, और ये आपका पेपर टू रहा। ये देखो स्पेशलाइज्ड पेपर है, डोमेन नॉलेज पूछता है यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चन स्पेसिफिक मिलेंगे।
बस आप मैनेजमेंट प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिसेस वाले जो क्वेश्चन है ना उनको अलग कर लेना। मैं इन दोनों पेपर को Telegram पे डाल दूंगा, आपको Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके बाद भी कोई डाउट है इस पेपर को लेके then you can ask in the comment section. और इस पेपर के लिए आपको बहुत ज़्यादा अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम आपको इंग्लिश को देना पड़ेगा। बाकी जो चीज़ें आप यूपीएससी के लिए पढ़ते हो वही चीज़ आप यहाँ पे करोगे।